Welcome to zero Se Genius Tak के इस वीडियो Quiz Test में आपसे पूछे जाएंगे GK जीएस के 25 इंपॉर्टेंट सेलेक्टेड सवालों को। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, हरिजन शब्द किसने दिया था? आपको जवाब सोचने के लिए समय शुरू होते हैं अब। सही आंसर हो जाएगा option number C Mahatma Gandhi. हरिजन शब्द महात्मा गांधी ने दिया था। क्वेश्चन नंबर टू, माचिस की तिल्ली में किसका प्रयोग किया जाता है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी लाल फास्फोरस का। क्वेश्चन नंबर तीन है, डेंगू बुखार किसके काटने से फैलता है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी ए और बी दोनों। ए और बी दोनों के काटने से डेंगू बुखार फैलता है। क्वेश्चन नंबर फोर, अरावली पर्वतमाला किस श्रेणी की पर्वतमाला है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी अवशिष्ट श्रेणी की पर्वतमाला है अरावली पर्वतमाला, जो भारत की सबसे पुरानी पर्वतमाला है और ये राजस्थान में स्थित है। क्वेश्चन नंबर फाइव, लोकसभा के लिए चुनाव लड़ने के इच्छुक व्यक्ति की न्यूनतम आयु होनी चाहिए। लोकसभा चुनाव लड़ने के लिए न्यूनतम आयु होनी चाहिए। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी 25 वर्ष। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, तीसरे अंपायर नियम के प्रथम शिकार कौन सा खिलाड़ी बने? तीसरे अंपायर के प्रथम शिकार कौन बने? तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा option number D Sachin Tendulkar. Question number seven, Gautam Buddha ने अपना प्रथम उपदेश कहाँ दिए थे? सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी सारनाथ में। क्वेश्चन नंबर एट, काली मिट्टी किस फसल के लिए सबसे उपयुक्त मानी जाती है? सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी कपास। क्वेश्चन नंबर नाइन, आयकर किसके द्वारा लगाया जाता है? सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी केंद्रीय सरकार के द्वारा। क्वेश्चन नंबर टेन, चाणक्य किनके गुरु थे? चाणक्य किनके गुरु थे? यहाँ पे आंसर है option number A Chandragupta Maurya के। क्वेश्चन आगे है, तेल क्षेत्र के लिए सर्वाधिक पुराना जगह कौन सा है?
सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी डिगबोई, जो कि असम में स्थित है। क्वेश्चन नंबर बारह, टीबी रोग के रोकथाम के लिए कौन सा टीका लगाया जाता है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी बीसीजी का टीका लगाया जाता है। राइट आंसर है option number D BCG. Question number तेरह, भारत भारती के लेखक कौन है? भारत भारती के लेखक कौन है? यहाँ पे आंसर हो जाएगा option number D Maithili Sharan Gupt. Question number चौदह, भारत का पहला रसायन बंदरगाह कहाँ स्थित है? सही आंसर हो जाएगा भारत का पहला रसायन बंदरगाह दहेज यानी कि गुजरात में स्थित है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, मदर टेरेसा द्वारा स्थापित धर्म संघ क्या कहलाता है? मदर टेरेसा द्वारा स्थापित धर्म संघ क्या कहलाता है? तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा option number A Missionaries of Charity, Missionaries of Charity. Question number सोलह, स्वराज्य हमारा जन्मसिद्ध अधिकार है और यह हम लेकर रहेंगे, यह नारा किसने दिया? सही आंसर हो जाएगा option number A Bal Gangadhar Tilak. Question number सत्रह, क्वेश्चन नंबर सत्रह है, किस अनुच्छेद में यह बताया गया है कि राष्ट्रपति सर्वोच्च न्यायालय से परामर्श ले सकता है? राष्ट्रपति सर्वोच्च न्यायालय से परामर्श ले सकता है, तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए अनुच्छेद 143 के अंतर्गत। क्वेश्चन नंबर अठारह, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में निर्वाचन आयोग के लिए प्रावधान है? यानी कि आपसे सवाल पूछा गया है निर्वाचन आयोग की चर्चा संविधान के किस अनुच्छेद में किया गया है, तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए अनुच्छेद 324 में। क्वेश्चन नंबर 19, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत भारत के राष्ट्रपति पर महाभियोग चलाया जा सकता है? यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी अनुच्छेद इकसठ के अंतर्गत। क्वेश्चन नंबर बीस है, निम्न में से कौन सा अनुच्छेद मौलिक अधिकार के अंतर्गत बच्चों के शोषण से संबंधित है?
सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी अनुच्छेद 24। क्वेश्चन आगे है, राष्ट्रपति के वेतन और भत्ते किससे प्राप्त होता है? राष्ट्रपति के वेतन और भत्ते किससे प्राप्त होता है? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी संचित निधि से। क्वेश्चन नंबर 22 से है, 1919 में आयोजित अखिल भारतीय खिलाफ सम्मेलन के अध्यक्ष कौन थे? अखिल भारतीय खिलाफ सम्मेलन के अध्यक्ष कौन थे? तो यहाँ पे आंसर है option number A Mahatma Gandhi. Question आगे है, चूना पत्थर का कायांतरित रूप क्या है? चूना पत्थर का कायांतरित रूप क्या है? तो आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी संगमरमर। क्वेश्चन नंबर 24 है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के सत्र अठारह सौ अट्ठासी की अध्यक्षता किसने की थी? तो यहाँ पे आपका आंसर हो जाएगा option number D George Yule ने। क्वेश्चन नंबर 25, बीसवा में प्रथम रेल लाइन की नींव कहाँ रखी गई? बीसवा में प्रथम रेल लाइन की नींव कहाँ रखी गई? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए इंग्लैंड में। तो आपके लिए एक सवाल है, दाब का एसआई मात्रक क्या है? यदि आप राइट आंसर बता सकते हैं तो सिंपली आपको कमेंट बॉक्स में जाना है, वहां पे लिखना है क्यू फॉर यू और इसके राइट आंसर। तो मिलता है फिर अगले वीडियो में, अपना ध्यान रखिए। जय हिंद, जय भारत। अपना ध्यान रखिए। जय हिंद, जय भारत।